हेलो एवरीवन, तो आज के इस वीडियो में जो है हम बात करेंगे वो साइंस से रिलेटेड नहीं है। हम जिस समाज में रहते हैं उसके बारे में हम थोड़ा बात करेंगे और हमें अपने फ्यूचर को किस तरह से बेहतर बनाना है हम उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि आपको हेडिंग दिख रही होगी, सही को कैसे चुने। तो सही को कैसे चुने इस बात से ये तात्पर्य है कि जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि आजकल चुनाव का माहौल चल रहा है, तो दो बड़ी पार्टियां हैं, एक है बीजेपी और दूसरी है कांग्रेस। इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो अब बहुत से स्टूडेंट का ये, मैंने जब उनसे बात किया कि पूछा कि आपने वोट दिया या नहीं दिया, तो बोलते हैं कि सर हमारे वोट देने से क्या ही फ़र्क पड़ेगा। तो वोट देना क्यों ज़रूरी है और क्यों आपको वोट देना चाहिए, ये भी इसमें एक मैसेज है। इसको मैं एक छोटी सी सिंपल सी कहानी के माध्यम से आपको समझाऊंगा, जो मेरा एक फ्रेंड है उससे रिलेटेड है, हाइपोथेटिकल नहीं है, ये हमारे समाज में बिलोंग करती है, इसके इससे आपको इसको समझने में आसानी होगी। तो दो पार्टियां हैं अभी के टाइम पे, एक है इंडियन नेशनल कांग्रेस और दूसरी है हमारी भारतीय जनता पार्टी। तो इन दोनों के बीच में कंपटीशन है, आप में इसमें से ही किसी को बेहतर चुन के लाना है। तो एक कहानी मतलब ऐसे आप समझ लीजिए, तो जो कांग्रेस वाले हैं उनके यहाँ आपके राहुल गांधी और जो बीजेपी है उसकी तरफ चेहरे हैं जो मोदी जी हैं। तो मैं आपको जो कहानी समझा रहा हूँ वो कुछ समझिए किस तरह से है कि हमारा फ्रेंड है, वो एक यूनिवर्सिटी में स्टडी कर रहा है और उस इस यूनिवर्सिटी में एक student hostel mess चल रही है। मेस में क्या होता है कि पर डे सुबह दोपहर शाम 300 से ज़्यादा स्टूडेंट्स का खाना बनता है और तीनों टाइम की डाइट का आप मैं एवरेज में बता देता हूँ कि आपको पैंतीस सौ रुपये या तीन हज़ार रुपये के आसपास वो दिया जाता है। तो हुआ क्या कि उसमें क्या होता है कि छः स्टूडेंट को as a committee member choose किया जाता है। वो कमेटी मेंबर का काम ये होता है कि वो उस पूरी जो स्टूडेंट मेस है उसकी देखरेख करेंगे, क्या मेन्यू में बन रहा है, कितना कलेक्शन आ रहा है, और जो वहाँ पे वर्कर काम करते हैं उनकी सैलरी भी सारा वही लोग देंगे। तो अभी लास्ट टाइम से कुछ मंथ में क्या हुआ कि वहाँ पर मेस जो है वो नई कमेटी जब बनी तो मेस जो है वो प्रॉफिट में जाने लगी। तो प्रॉफिट में जाने लगी तो उन्होंने डिसीजन लिया कि हम आपका पैसा जो है वो पैंतीस सौ से कम करके तीन हज़ार करते हैं। तो अब समाज के हिसाब से आप समझिए इसको, तो जो समाज की जनता थी उसकी मन में एक खुशी की लहर दौड़ उठी। सबने कहा कि अब हमारा पाँच सौ रुपये पर मंथ बचेगा। तो भाई मेरे मेरा दोस्त जो था उसके लिए भी एक अच्छी खबर थी कि भाई उसका भी पैसा पाँच सौ रुपये बचने वाला था। तो हम लोगों ने बोला भी उससे कि भाई अब तुम्हारा पाँच सौ बच रहा है तो आप पार्टी दीजिए। तो उसने क्या किया, बस पाँच सौ रुपये में हमें पार्टी भी दिया, लेकिन उसकी साथ में आगे कुछ ऐसी ट्रेजेडी हुई है, उसके बारे में मैं अभी बताऊंगा आपको। तो जब वो पैसा उनका प्रॉफिट में जाने लगा तो नेक्स्ट मंथ में क्या हुआ कि उनका जो प्लस में जो पैसा गया वो डेढ़ लाख रुपए, एक लाख बीस बीस हज़ार के आसपास गया। तो अब उन्होंने क्या किया, डिसीजन लिया कि हमें क्या करना चाहिए, हमें मैस में जो है वो एसी लगाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि गर्मियों का टाइम आ रहा है, अभी अप्रैल चल रहा है, मई जून में तो गर्मी और बढ़ जाती है, तो एसी लगाने की बात हुई।
उसमें से जो मेरे दोस्त था और उसके कुछ साथ वाले लोग भी थे जो दूरदर्शी थे, तो वो सोच रहे थे कि एसी लगाएंगे तो हो सकता है कि भविष्य में उनका जो खाने का मेन्यू है उसके साथ में समझौता करना पड़े। और उनका कहना ये था कि खाना खाने के लिए हम 10 मिनट या 15 मिनट ही हॉल में बैठते हैं, तो आप एसी मत लगवाइए, आप उस पैसे का क्या करिए कि जो खाने के आइटम्स हैं उनको इंक्रीज़ करिए, और आप जो दो स्पेशल दिन देते थे, मान लीजिए कोई दिन है सोमवार को दे रहे हैं और संडे को दे रहे हैं, तो आप दो दिन की जगह तीन दिन स्पेशल खाना दीजिए। तो ये हुआ कि नहीं, एसी लगना बहुत ज़रूरी है, तो इसके लिए एक मीटिंग रखी गई। ठीक है, मीटिंग में ये डिसीजन लिया गया, जो कमेटी के मेंबर्स थे उसमें से दो ही कमेटी के मेंबर आए और उन्होंने ये डिसीजन लिया कि आप एसी लगने दीजिए और आपके खाने का जो मेन्यू है उसके साथ में कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा, पहली कंडीशन। और दूसरी कंडीशन ये थी कि जो आपका पैसा है वो भी नहीं बढ़ाया जाएगा, आपका पैसा जितना लग रहा था उतना ही रहेगा। ठीक है, हुआ क्या कि सब बच्चे खुश हो गए कि भाई पैसा भी उतना ही देना पड़ेगा, खाना भी उतना अच्छा मिलेगा और एसी की ठंडी हवा भी मिलेगी, ठंडा पानी और एसी के साथ में मस्त एकदम खाना। फिर आगमन होता है हमारे वोल्टास के एसी का। एसी लगाया गया, इसको इंस्टॉल कराया गया। ठीक है, इंस्टॉल करने में भी कुछ पैसा लगा होगा, जाहिर सी बात है कि अगर एक एसी भी लगा रहे हैं तो पैसा दो हज़ार रुपये तक मिनिमम तो उसने लिया ही होगा। तो एसी लगे थे चार। ठीक है, एसी इंस्टॉल हुआ। एसी इंस्टॉल होने के पंद्रह बीस दिन बाद ही देखने को मिल रहा है कि जो उनकी थाली में जो पकवान थे उसमें से वो हटा लिए गए और उनको नॉर्मल यहाँ पर ये जो आपका आलू की सब्जी, दाल, और आप यहाँ पे कॉर्नर में देख पा रहे हैं, लास्ट एक कॉर्नर में यहाँ पे देखिए एक कॉलम है जो खाली छोड़ा गया है। ये कॉलम जो है ये खाली छोड़ा नहीं गया है, इस कॉलम में होता था रसगुल्ला, उस रसगुल्ले को यहाँ से उठा लिया गया है। अब क्यों उठाया गया, तो जब लोगों ने सवाल किया तो आंसर आता है कि भैया हमारा बजट जो है वो माइनस में चल रहा है, इसलिए हमने आपके यहाँ थाली से रसगुल्ला हटा लिया है। लेकिन जिस तरह से नेता आपसे चुनाव के टाइम पे वादा करते हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो हम आपको पाँच किलो राशन, दस किलो राशन या सरकारी नौकरी के वादे करते हैं, या जैसे मोदी जी ने भी कहा था कि आपके अकाउंट में पंद्रह पंद्रह लाख रुपए आएंगे, वैसे ही वादे किए गए थे कि जो आपके यहाँ से पकवान भरी थाली थी उसमें से कुछ भी कम नहीं होगा। लेकिन आप दोनों में कंडीशन में देख पा रहे हैं, ये है चुनाव से पहले की था बात और ये है चुनाव से बाद की बात। तो आपको यही मिल रहा है आजकल समाज में, तो आपको इस चीज़ पर ध्यान देना है। चलिए, ये हो गया कि मतलब आपकी थाली से खाना कम हो रहा है। दूसरा चीज़, क्वालिटी भी डिक्रीज हुई, तो आपको पता चल गया कि क्यों कम हो रहा है, क्योंकि बजट आपका लॉस में चला गया। अब मैसेज क्या है आपके लिए, ये सब कहानी बताने का मतलब क्या हुआ?
जैसे आप सभी लोग मान लीजिए स्टूडेंट्स हैं अभी, तो होगा क्या अभी आपके पास पैसे आ रहे होंगे, कभी फेलोशिप जैसे जो रिसर्चर्स हैं उनके पास पैसे आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उस पूरे पैसे का यूज़ कर लीजिए। जैसे जो मेस के लोग थे उन्होंने क्या गलती किया, आपके पास में एक लाख डेढ़ लाख रुपए जो भी प्रॉफिट में चल रहा था, आप उसमें से चार एसी ना लगा करके आप दो एसी लगाते या एक एसी लगाते या तो ना ही लगाते, क्या ही जरूरत थी भाई दस मिनट के लिए खाने के लिए एसी क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो आपको वो पैसा सेव करना था ताकि फ्यूचर में लोग अगर मैस छोड़कर भी कुछ चले जाएं तो आप जो लोग बच रहे हैं उनको सही खाना खिला सकें, आपको उनके खाने के साथ में समझौता नहीं करना पड़ता। पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, अब हम इसको देखते हैं कि चुनाव के रिस्पेक्ट में, तो इसमें एक पॉइंट मिसिंग हो गया कि जब एसी लगाने के लिए बात हुई तो ये हुआ कि भाई आधे लोग तैयार हैं कि लगना चाहिए, आधे लोग तैयार हैं कि नहीं लगना चाहिए। तो हुआ ये कि वोटिंग कराई जाए। तो हमारे यहाँ की तरह दो तरह से वोटिंग होती है, एक ईवीएम के थ्रू होती है, एक बैलेट पेपर के थ्रू होती है। तो बैलेट पेपर क्यों खतरनाक है वो मैं आपको समझाऊंगा, और ईवीएम क्यों सही भी नहीं है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो हुआ क्या कि जो डिसीजन लिया गया वो ये हुआ कि जो वोटिंग होगी वो बैलेट पेपर पे होगी, यानी कि रिटर्न में होगी। तो जब वोटिंग कराई गई तो उसमें 95% लोगों ने बोला कि हाँ एसी इंस्टॉल होना चाहिए, लेकिन 30% स्टूडेंट उसमें वो थे जो उस मीटिंग में इन्वॉल्व थे, जो चाहते थे कि एसी नहीं लगे। जब 100% में से 30% इंडिविजुअल पहले ही बोल रहा है कि नहीं लगना चाहिए, तो टोटल वोटिंग 70% आनी चाहिए थी कि हाँ 70% लोग एग्री हैं कि लगना चाहिए, लेकिन वोटिंग आई 95%, एसी इंस्टॉल हो गया। ठीक है, तो बात ये आई कि वो रिजल्ट पॉजिटिव कैसे आया, ठीक है, क्योंकि बहुत से लोग जो निगेटिव वाले थे, जो चाहते थे कि एसी ना लगे, उसमें उन्होंने वोट नहीं डाला। और सबसे मेन चीज़ तो है कि जो अभी चुनाव के टाइम पे जो मैनिफेस्टो डिसाइड किया जाता है कि उसमें हर एक पार्टी घोषणा करती है कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम ये ये चीज़ें करेंगे। तो उस तरह से यहाँ पर कुछ नहीं था, उसमें आपको दो ऑप्शन दिए गए थे। ऑप्शन क्या थे वो भी आपको सुनकर थोड़ा अच्छा लगेगा कि एसी लगना चाहिए या एसी नहीं लगना चाहिए। तो अगर मैं तुमसे बोलूं कि बताओ भाइयों बहनों, आप एसी में बैठकर खाना पसंद करेंगे कि नहीं करेंगे, तो आप बोलेंगे क्या कि हाँ भाई हम बिल्कुल पसंद करेंगे, एसी बिल्कुल लगना चाहिए। ठीक है, लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि भैया एसी लगने से आपकी थाली में से मैं रसगुल्ला निकाल लूंगा, फिर मैं आपसे पूछूं कि एसी लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, तो आप क्या बोलेंगे कि एसी भैया नहीं लगना चाहिए। तो कुछ इसी तरह से हुआ। तो आप क्या करिए, जब वोट डालने जाइए तो उससे पहले सारी पार्टियों के जो मैनिफेस्टो हैं उसको एक बार देखिए कि उन्होंने आपसे क्या वादा किया है और आपको किस पार्टी को वोट देना है। और ऐसा नहीं है कि वोट दे दिया और पाँच साल बाद आप उनसे हिसाब मांग सकते हैं कि हमने आपको वोट दिया था, जैसे कि हमने मेस में पैसा पे किया है तो हमारी थाली का रसगुल्ला कहाँ है। वैसे आप भी पूछ सकते हैं कि हमने आपको वोट दिया था, आपके मैनिफेस्टो में ये ये पॉइंट्स थे, तो इसमें से आपने कितने पूरे किए और कितने नहीं किए। तो ये हो गया आपका टेक होम मैसेज कि आप अपने पैसे को कैसे सेव करें और वोट किसको दें। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको एज ए पॉजिटिव की तरह लीजिए और जल्दी मिलेंगे हम किसी साइंस के टॉपिक के साथ में, इस तरह से सोशल टॉपिक के साथ में नहीं। तब तक के लिए धन्यवाद।